सबसे पहला प्रश्न आपके सामने है, देखिए हिंदी में कारक के कितने भेद होते हैं? छः, पाँच, आठ, ग्यारह। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा स, यानी आठ भेद होते हैं। जबकि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि संस्कृत में कितने भेद होते हैं तो संस्कृत में होते हैं छः भेद होते हैं और हिंदी में होते हैं वो आठ भेद होते हैं कारक के। आठ भेद कौन कौन से होते हैं? कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। ये हिंदी में आठ भेद होते हैं और संस्कृत में है वो संबोधन कारक और संबंध कारक नहीं पाया जाता। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, राम ने रोटी खाई में कौन सा कारक है? राम ने रोटी खाई में कौन सा कारक है? कर्ता कारक, कर्म कारक, संबंध कारक, करण कारक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए, यानी कर्ता कारक, यानी इसमें कार्य को करने वाला है वो राम है। लोगों ने चोर को मारा कौन सा कारक है? कर्ता कारक, करण कारक, अपादान कारक, कर्म कारक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कर्म कारक, यानी ऑप्शन नंबर ड इसका सही हो जाएगा। कर्म कारक का कारक चिन्ह होता है वो को होता है। कौन सा? को होता है। वाक्य में क्रिया का जिस पर फल पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। इस वाक्य में कर्म यानी चोर को जीव है, इसलिए को विभक्ति का प्रयोग हुआ है। लेकिन अगर यही कर्म है वो निर्जीव होता तो इसमें को विभक्ति का प्रयोग नहीं किया जाता। जैसे कृष्ण ने मटकी तोड़ी, इसमें मटकी है वो निर्जीव है, इसलिए इसमें को विभक्ति का प्रयोग नहीं किया जाएगा। ये अगला क्वेश्चन है, संबंध कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह है। संबंध कारक के लिए प्रयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? में, के लिए, रा, पर। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर स, यानी रा। संबंध कारक के अन्य विभक्ति चिन्ह होते हैं का, की, रा, रे, री, ना, ने, नी। और इसकी विभक्ति होती है वो षष्ठी विभक्ति यानी छठी विभक्ति होती है। वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है, इसमें कौन सा कारक है? कर्म कारक, करण कारक, अपादान कारक, कर्ता कारक। तो इसमें सही हो जाएगा करण कारक, यानी ऑप्शन नंबर ब इसका सही हो जाएगा। करण कारक का शाब्दिक अर्थ होता है साधन। क्या होता है? साधन या फिर माध्यम होता है। साधन और साधक के अर्थ में करण कारक का प्रयोग होता है। साधन और साधक के अर्थ में ही करण कारक का प्रयोग होता है। पेड़ से फल गिरा कौन सा कारक है? संबंध कारक, कर्म कारक, करण कारक, अपादान कारक।
तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर द यानी अपादान कारक। अपादान कारक का प्रयोग अलग होने के भाव में होता है। इसमें पेड़ से है वो फल अलग हो रहा है, इसलिए इस वाक्य में अपादान कारक का प्रयोग हुआ है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी अन्य शब्द के साथ संबंध या लगाव प्रतीत हो उसे कहते हैं अपादान कारक, कर्म कारक, करण कारक, संबंध कारक। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर द यानी संबंध कारक। अगर वाक्य में किसी से संबंध या लगाव हो तो वहाँ कौन सा कारक होगा? वहाँ होगा संबंध कारक। जैसे मोहन की बहन है राधा का भाई है। जैसे मोहन की बहन है राधा का भाई है। तो इसमें दोनों में क्या बताया जा रहा है? संबंध बताया जा रहा है दोनों वाक्य में, इसलिए इन वाक्यों में संबंध कारक होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। हिमालय से गंगा निकलती है, इनमें कौन सा कारक है? संबंध कारक, अपादान कारक, करण कारक, कर्ता कारक। तो इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा ब यानी अपादान कारक। अगर वाक्य में किसी से अलग होने का भाव हो वहाँ कौन सा कारक होता है? वहाँ होता है अपादान कारक। हिमालय से यहाँ पर इस वाक्य में हिमालय से गंगा अलग हो रही है, इसलिए इस वाक्य में अपादान कारक होगा। अगला क्वेश्चन है, किस वाक्यांश में संप्रदान कारक है? आपको मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ इस कृपा के लिए। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द यानी इस कृपा के लिए। संप्रदान कारक के लिए कारक चिन्ह है के लिए होता है और संप्रदान कारक का शाब्दिक अर्थ होता है देना। क्या होता है? देना। वाक्य देखिए, अध्यापक ने छात्रों के लिए लाइब्रेरी की व्यवस्था की। तो इसमें के लिए प्रयोग हुआ है, तो इसमें होगा संप्रदान कारक। हरि ने बैल को मारा, इनमें कौन सा कारक है? हरि ने बैल को मारा, इनमें कौन सा कारक है? कर्म कारक, करण कारक, संबंध कारक, कर्ता कारक। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कर्म कारक। अगला प्रश्न है, देखिए कारक का अर्थ होता है, यानी कारक का क्या अर्थ होता है आपको बताना है। कराने वाला, करने वाला, बताने वाला, किया जाने वाला।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब यानी करने वाला। कर्ता और कारक में अंतर होता है कि कर्ता है वो कार्य को करने वाला होता है, जबकि कारक है वो कराने वाला होता है। अगर आप इनके बीच में संबंध देखें तो पिता और पुत्र का जिस तरह संबंध होता है उसी तरह कर्ता और कारक का संबंध होता है। कारक है वो पिता होता है और कर्ता होता है वो एक पुत्र होता है। कर्ता क्या होता है? पुत्र होता है और कारक क्या होता है? पिता होता है। क्योंकि कारक का ही एक भेद है कर्ता कारक, इसलिए। अगला प्रश्न है आपके सामने, देखिए, अपना कार्य स्वयं करें, इसमें कारक है संबंध कारक, संप्रदान कारक, करण कारक, कर्म कारक। तो इसमें सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी संबंध कारक, इसका सही आंसर हो जाएगा। पेड़ से पत्ता गिरता है, इनमें कौन सा कारक है? संप्रदान कारक, संबंध कारक, अपादान कारक, अधिकरण कारक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर से यानी अपादान कारक। जब किसी वाक्य में अलग होने का भाव हो किसी व्यक्ति या वस्तु से तो वहाँ अपादान कारक होता है। आलोक माँ के लिए दवाई लाया, इस वाक्य में प्रयुक्त कारक है कर्म कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, संप्रदान कारक। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर द यानी संप्रदान कारक, इस वाक्य का सही आंसर हो जाएगा। संप्रदान कारक की कारक चिन्ह है को और के लिए होता है। संप्रदान कारक का अर्थ होता है कुछ देना। जब क्रिया द्विकर्मक हो और देने के अर्थ में प्रयुक्त हो वहाँ को विभक्ति का प्रयोग होता है। वहाँ किसका होता है? को विभक्ति का प्रयोग होता है संप्रदान कारक के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंदू दूध पीता है में कौन सा कारक हुए? कर्म कारक, कर्ता कारक, संबंध कारक, करण कारक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कर्म कारक। जिस वाक्य में कर्म कारक निर्जीव या अचेतन हो उसके साथ विभक्ति का प्रयोग यानी कारक चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता। इसमें नंदू दूध पीता है, इसमें दूध है वो निर्जीव है, इसलिए इसमें को विभक्ति का प्रयोग नहीं किया गया। अगर इसमें कर्म सजीव होता तो उसमें को विभक्ति का प्रयोग किया जाता। जैसे किसान ने बैल को मारा, तो इसमें को विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। क्यों? क्योंकि बैल है वो क्या है? एक सजीव है, तो सजीव के साथ को विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, जबकि निर्जीव के साथ को विभक्ति का प्रयोग नहीं किया जाता। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।